फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric eleven forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे A U S versus I N D Dream eleven full stats plus info, यानी कि dream11 की टीम करेंगे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया मैच की, जो थर्ड वनडे इंटरनेशनल खेला जाएगा, जिसमें बहुत बड़े चेंजेस हो गए हैं दोस्तों। और पिच के लिए भी आपको काफ़ी कुछ जानकारी देने वाला हूँ। जो मानुका ओवल कैनबेरा की पिच है, यहाँ पे इस सीरीज का पहला मैच हो रहा है। इनफैक्ट चार साल बाद एक वनडे इंटरनेशनल हो रहा है। बहुत मजे से वीडियो देखना, स्पेशली पिच रिपोर्ट बहुत अच्छी तैयार की आपके लिए, बहुत मजा आएगा। कुछ ऐसे फैक्ट्स जो कोई भी नहीं आपको बताएगा। एक पहले ही दे दूं क्या, क्रिस गेल ने दो सौ पंद्रह अपना हाईएस्ट स्कोर जो कि उनका वनडे इंटरनेशनल में कहां मारा था, इसी ग्राउंड पे मारा था। ऐसे बहुत सारे फैक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, काफी वीडियो इंटरेस्टिंग है, पूरी देखना। दोस्तों टेलीग्राम पे अगर आप जुड़े नहीं हैं, एक लाख बयालीस हज़ार मुझे अब कर देने चाहिए। एक लाख बयालीस हज़ार लोग हो चुके हैं हमारे टेलीग्राम में। अगर आप नहीं जुड़े हैं तो आपने जल्दी से जुड़ जाना है, किसी भी गलत चैनल में मत जाना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां से आना, ठीक है। और कोई भी अगर आपसे कुछ मांगता है हमारे नाम पे तो आपने देना नहीं है। मुझे एक दो लोगों का कमेंट आया था कि भाई आप भी ऐसे कर रहे हो क्या, ऐसे वैसे मांग के टीम देने लगे हो। तो बिल्कुल भैया, कुछ मांगा नहीं जा रहा है आपसे। कोई अगर मांगे तो समझ जाना फेक है। Cric eleven forecast is always there for you और एकदम फ्री में आपकी मदद करने की कोशिश रहती है। वेन्यू की बात करें तो मानुका ओवल कैनबेरा में ये मैचेस आपको देखने को मिलेंगे। ये जो पिच है एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड एक्सपेक्टेड है। क्यों एक्सपेक्टेड है ये सब मैं आपको सबूत दूंगा नीचे स्टैट जोन में हम वो बात करेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक बार अपडेट आपने सुबह देखना है कहाँ पे, टेलीग्राम पे, क्योंकि जो कि हल्की सी अभी तक घास दिख रही है इस ग्राउंड पे। कई बार क्या होता है वो सुबह सुबह काट दी जाती है मैच से पहले, अगर वो नहीं कटती तो कुछ फास्ट बॉलर्स को मदद देखने को भी मिल सकती है। वेन्यू स्टैट जोन में मैं आपको बताऊंगा पिछले सात मैच जो इस ग्राउंड पे खेले गए हैं सारे पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है, यानी चेजिंग टीम सब में हारी है। और इंटरेस्टिंगली सात के सात पर वो ऑल आउट भी हुई है चेजिंग टीम। तो आपके पास सामने साथ साथ एक स्टैट आ रहा है पिछले सात मैच के हिसाब से कि पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम को फेवर करें और जो चेजिंग कर रही है उसके बैट्समैन जल्द दस आउट होंगे तो आप पहली इनिंग्स के ही बॉलर्स को लेकर चलें। यानी पहली इनिंग्स की में जो टीम बल्लेबाजी कर रही है उसको, मान लो ऑस्ट्रेलिया पहले फिर से बल्लेबाजी कर रही है तो ऑस्ट्रेलिया के बॉलर ज़्यादा रख सकते हैं। हालांकि हमेशा कॉन्ट्रास्ट में भी टीम्स बनाए ग्रैंड लीग की, क्योंकि कुछ डिफरेंट होता है तो ग्रैंड लीग में कुछ डिफरेंट ही आपको बहुत सारे क्रॉप से आगे लेके जाएगा, बहुत सारे लोगों से आगे लेके जाएगा। ऑस्ट्रेलिया इस ग्राउंड पर अभी तक नहीं हारी है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टैट्स है। शिखर धवन जब इस ग्राउंड पर लास्ट मैच में खेले थे एक सौ तेरह स्कोर किया, एक सौ तेरह गेंद में एक सौ छब्बीस स्कोर किया था उन्होंने। विराट कोहली जब इस ग्राउंड पर लास्ट मैच में खेले थे बानवे गेंद में एक सौ छह रन स्कोर किए थे। तो ये देख के चलना, इस ग्राउंड पर इन दोनों ने जो एक एक इनिंग्स खेली है उसमें सुपर खेले थे, दोनों ने सेंचुरी करी थी। एरन फिंच इस ग्राउंड पर टॉप स्कोरर है मेरे दोस्त। डेविड वार्नर भी सेकंड हाईएस्ट स्कोरर है, लेकिन कल के मैच में डेविड वार्नर खेलने नहीं वाले हैं, उनको ग्रोइन इंजरी हो गया है जिससे वो रूल्ड आउट हो गए हैं। मेरे हिसाब से टी ट्वेंटी से भी रूल्ड आउट हो ही गए हैं, तभी डार्सी शॉट उनके रिप्लेसमेंट को बुलाया गया है।
इंडिया यहाँ पे दो मैचेस खेली है इस ग्राउंड पे, और वो एक तो बहुत पहले खेली थी और एक दो हज़ार सोलह में ऑस्ट्रेलिया के सामने खेली थी। एक खेली थी I think Sri Lanka के सामने बहुत पहले, जो कि वो हार गई थी, और दो हज़ार सोलह में ऑस्ट्रेलिया से हार गई थी। कल ये चेंज हो जाए यही उम्मीद है, और मेरी कोशिश, मेरी क्या मतलब मेरी होने से कुछ नहीं होगा, लेकिन मेरा दिल चाहता है और I am sure आपका भी दिल चाहता होगा कि इंडिया कल का मैच जीत के जाए। प्रेडिक्शन इंडिया, स्टैट्स देखो सारे, सुनो दिल की। कल उम्मीद करो इंडिया जीतेगी। अभी तक दो दिन ऑस्ट्रेलिया लग रहा था, टीम भी उसी हिसाब से बनाई थी। छः लोग ग्रैंड लीग जीते थे मेरे साथ, टोटल सात लोग, क्योंकि मैं खुद को भी गिनूंगा भाई। दस हज़ार रुपये जीते सब वन नाइन्टी नाइन वाली लीग में, रैंक तेरह थे, मतलब छः लोग मेरे साथ क्लैश किया और बीस तक आपको पता है प्राइस होता है, सबको दस हज़ार मिला। मैं आज स्क्रीनशॉट भी शेयर करूंगा, अभी तक मैंने शेयर नहीं किया था। उम्मीद करूंगा आप उसी दिन में मेरी चार ग्रैंड लीग आई हैं, दस हज़ार दस हज़ार इस मैच में, बाकी दो वेस्ट इंडीज़ है वर्सेस न्यूजीलैंड के मैच में। West Indies versus New Zealand है मुझे कहना चाहिए, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ की तो टॉप टीम खेली थी। टोटल अभी तक भैया नौ मैचेस हुए हैं ग्राउंड पे। पहले दो मैच जो हुए थे, एक हुआ था नाइनटीन नाइंटी टू में, एक हुआ था दो हज़ार आठ में। वो दोनों पहले चेजिंग टीम करने वाली टीम जीती। उसके बाद सात मैच जो हुए ग्राउंड की रिकंस्ट्रक्शन के बाद दो हज़ार तेरह से सोलह में हुए हैं। सात के सात कौन पहले बल्लेबाजी वाली जीती, उसके बाद फिर से रिकंस्ट्रक्शन हुई है, बी बी एल के कुछ मैचेस हुए हैं। दो हज़ार बीस में पहला ओ डी आई इंटरनेशनल इतनी देर के बाद खेले जाने वाला है। टॉप स्कोरर ग्राउंड पे एरन फिन चार मैच में दो सौ तिहत्तर रन, स्टीवन स्मिथ तीन मैच में वन नाइन्टी सिक्स, तीनों मैच में फिफ्टीज़ किया है। शिखर धवन एक मैच एक सौ छब्बीस, विराट कोहली एक सौ छह रन। विकेट टेकर्स में एक ऐसा नाम जो इस साल स्ट्रगल कर रहा है, मिचेल स्टार्क, क्या कल फॉर्म गेन कर सकते हैं भैया? ग्रैंड लीग की तो पिक यहाँ से बन के आ ही गई है, तीन मैच में सात विकेटें, और जॉश हेजलवुड दो मैच में पांच विकेटें। तो ये ग्राउंड का आपको पूरा बता दिया भैया, कोई नहीं इतना बताएगा। क्रिस गेल ने दो सौ पंद्रह किए थे जिम्बाब्वे के सामने इस ग्राउंड पे, वो भी आपको बता दिया। साउथ अफ्रीका ने भी यहाँ पे खेला था, I think Ireland के सामने खेला था, वहाँ पे चार सौ प्लस कर दिए थे। थ्री सेवेंटी सेवन का एवरेज स्कोर रह रहा है भैया यहाँ पे फर्स्ट इनिंग्स में पिछले सात मैचेस में, जो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं दो हज़ार तेरह से सोलह के। उम्मीद है कि आप पिच समझ पाए। फाइनल अपडेट के लिए आपने टेलीग्राम में आना है। घास वाली बात अगर मुझे पता लगती है, घास रहती है तो बुमराह और स्टार्क हमारी बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक रह सकती है। काफ़ी लोग बुमराह को इग्नोर करेंगे, मतलब मेजॉरिटी लोग करेंगे, और स्टार्क को भी। हम इनको लेकर कुछ अच्छा डिफरेंट कर सकते हैं। जैसे लास्ट मैच में पैट कमिंस को टीम में रखा जॉश हेजलवुड के ऊपर, सेम टीम वन से भैया, बस उसमें लेबुशाने था मयंक अग्रवाल की जगह, तो आपका ग्रैंड लीग में दस हज़ार आ रहा था, वन नाइन्टी नाइन वाली मेरे साथ बहुतों का आया है। तो दो इस सीरीज़ के रिजल्ट रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया ने डोमिनेट किया, कहानी मुझे सेम ही लगी, काफ़ी हद तक पहले बल्लेबाजी करके रन्स करो और उसके बाद इंडिया को रोक दो, और वही हुआ। विकटें जो गई दोनों मैचेस में चौदह और तेरह लगभग बराबर, फास्ट को दोनों मैचेस में नौ विकटें। स्पिनर्स का रोल थोड़ा कम हुआ सेकंड मैच में, लेकिन आपको बता दूं कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के ही स्पिनर्स ने विकेट ली थी, एडम जैम्पा ने और ग्लेन मैक्सवेल ने।
मिचेल स्टार्क दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं कि अच्छा करते हैं, फिर रिमाइंडर कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। अच्छा, मैंने आपको ये बताना था वार्नर नहीं खेलने वाले, ग्रोइन इंजरी की वजह से बाहर हो गए हैं। पैट कमिंस का वर्कलोड मैनेजमेंट के लिए आगे आने वाले टेस्ट मैचेस हैं भैया, उनको कह दिया आप करो आराम, टेस्ट मैचेस में करना काम, ठीक है। तो ये बोल के ऑस्ट्रेलिया ने इनको दे दिया रेस्ट। कल के मैच में अब देखो वार्नर जा रहे हैं तो ओपनिंग किसको करवाई जाएगी। डार्सी शॉट का काफ़ी नाम आ रहा था, लेकिन I think उनको टी ट्वेंटीज़ में ही खिलाने वाले हैं। कल मैथ्यू वेड आपको मोस्ट लाइकली ओपनिंग करते दिख जाएंगे। जो दूसरा नाम आ रहा है कि क्या लबुशाने को ओपनिंग करके क्या कैमरन ग्रीन को अंदर डाला जाएगा, एक पेस बॉलिंग ऑलराउंडर को, जो कि काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी भी कर सकता है। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के उनका फोर डे टेस्ट मैचेस इस बार काफ़ी अच्छे गए हैं इस सीज़न, और उसी को परफॉर्मेंस को देख के उनको यहाँ लेके आए हैं। तो होपफुली अगर आपको डेब्यू मिलती है तो हमारे पास एक और डिफरेंशियल पिक आ जाएगी, प्लस लबुशाने का ओपनिंग का देखते हुए एक और बढ़िया पिक आ जाएगी हमारे पास ग्रैंड लीग में। यहाँ पे अगर हम देखें ऑस्ट्रेलिया में अभी तक एरन फिंच एक सौ चौदह और एक सौ साठ रन बढ़िया किया है, इस ग्राउंड पर टॉप स्कोरर है, तो क्या हम उनको छोड़ सकते हैं? आप समझ सकते हैं बहुत मुश्किल चांस है, मे बी ग्रैंड लीग में छोड़ के चलें। मैथ्यू वेड मेरे हिसाब से खेलेंगे तो मैंने उनको रखा है, बढ़िया बैट्समैन है, स्ट्रोक मेकिंग काफ़ी अच्छी करते हैं, प्लस अग्रेसिव नेचर के प्लेयर हैं। स्टीवन स्मिथ एक सौ पाँच और एक सौ चार कमेंडेबल फॉर्म, जिस तरीके से खेल रहे हैं ना एक मज़ा आ रहा है। मतलब I am a fan जो कि चाहता है, मतलब ऐसे वाला फ़ैन हूँ कि इंडिया अगर हारती है ना तो मैं बहुत दुखी हो जाता हूँ, और उसके बावजूद स्टीव स्मिथ की जो इनिंग्स है ना उसको देख के बहुत मज़ा आ रहा है। होपफुली कल भी अच्छा करें, लेकिन होपफुली इंडिया जीत के जाए, because यहाँ पे मैक्सिमम लोग कैप्टन कर रहे हैं। आप ग्रैंड लीग में इनको नॉर्मल पर रख के चलें तो भी आपके लिए सही रहेगा, क्योंकि सबका ही कैप्टन है लगभग। कल दो मैचेस में हमने इनको किया, पहले मैच में वाइस कैप्टन करना मेरे हिसाब से ज़्यादा स्मार्ट मूव थी, लास्ट मैच में कैप्टन करना तो यार काफ़ी लोगों का था। यहाँ पे अगर बता दूँ मार्नस लैबुशाने दो और सत्तर लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा किया। Glenn Maxwell forty five and sixty three not out, Moises Henriques दो not out, Alex Carey को मौका नहीं मिला पहले मैच के बाद। तो पैट कमिंस की जगह मेरे हिसाब से सीधा आपको सीन एबॉट टीम में आते दिख जाएंगे, बाकी वही टीम रहनी चाहिए। हैरान नहीं होऊंगा कि अगर और किसी को भी मौका मिलता है। डैनियल सैम्स हैं, डेब्यू के पूरे चांसेस हैं भाई, क्योंकि मौका मिलना चाहिए। टू जीरो से ऑस्ट्रेलिया आगे, हारने को कुछ है नहीं है, तो हो सकता है मौका दें। गेंदबाजी में आप ऑलरेडी परफॉर्मेंस देख रहे हो, Mitchell Starc only one wicket, Hazlewood दोनों मैचेस में मिला के पांच विकेटें। पैट कमिंस को मैं मान के चल रहा हूँ कि मतलब मान के क्या पता ही है नहीं खेलेंगे, तो मैंने हटा दिया इनको। लेकिन ग्लेन मैक्सवेल ने भी लास्ट मैच में विकेट ले ली, मार्कस स्टोइनिस को मान के चलो नहीं खेलेंगे। जैम्पा ने दो मैचेस में छः विकेट्स, टोटली अपने पांच मैच में पिछले एडम जैम्पा एवरेज करें three point two wickets every match, यानी टोटल पांच मैच में सोलह विकेटें। सोच सकते हो जैम्पा को क्यों लास्ट मैच में सिलेक्ट किया था और फर्स्ट मैच में स्पेशली बोला था लेना है, ठीक है। पैट कमिंस को एक जीरो विकेट्स के बाद लोगों ने सबने देखा पहले मैच में हेजलवुड है, मैंने सीधा क्या किया हेजलवुड ड्रॉप करके पैट कमिंस पिक किया, अपनी गट फील पे खेला। यही अगर ना चलता तो फोरकास्ट फैमिली मुझे कहती है अरे पीयूष भाई ये किया क्या तुमने। तो भैया गट फील का गेम है, ऑलवेज ट्रस्ट your instinct. कई बार आप अपनी गट फील सुन के हार जाओगे ना, कभी भी बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि इधर you learn और you earn. अगर आप हारते हो आप लर्न करते हो, अगर आप जीतते हो तो आप अर्न करते हो, लेकिन अगर आप पेड सेलर पास जाते हो ना आप अर्न करते हो ना आप लर्न करते हो, ओनली अपनी मनी बर्न करते हो। तो ये सब चीज़ें देख के चलो।
रिसेंट फॉर्म मैंने आपकी जो बताई है वो इंग्लैंड की सीरीज़ के सामने थी, जिसमें स्टीवन स्मिथ तो खेले ही नहीं थे, ड्यू टू कंकशन उनको बाहर किया गया था। प्लेयर रोल्स आप देख सकते हो, किसी भी प्लेयर को देखना चाहो तो मैथ्यू वेड पे फोकस करना। Left hand batsman wicket keeping नहीं करेंगे क्योंकि कैरी हैं ऑलरेडी, बट मे भी ऑस्ट्रेलिया ये ऑप्शन एक्सरसाइज करे कि अगर अगर मैथ्यू वेड को मौका दे ही रहा है तो नीचे कैमरन ग्रीन को एलेक्स कैरी की जगह भी खिला सकते हैं, because Matthew Wade can do keeping बहुत अच्छे से कर सकते हैं, वो कोई कमी नहीं है। करियर प्रोफाइल्स में दोस्तों आपको मैंने सारे इनके ओ डी आई मैचेस लिख के दिए हैं, कितने वनडे इंटरनेशनल किसने खेले हैं विद उनकी परफॉर्मेंस। जहां आपको एल ए दिखे तो वो समझ जाना लिस्ट है, यानी O D D matches, one day domestic जो अपनी स्टेट्स के लिए खेले हैं ये। ऑस्ट्रेलिया में बताऊँ तो Western Australia, New South Wales, ऐसी जगहों के लिए खेले हैं ये। अगर आप देखेंगे मैथ्यू वेड का चौरानवे मैचेस में one triple seven run, only twenty five का एवरेज, not justified मेरे भाई, because वो पीक करे हैं कुछ आखिरी चार सालों में। ऑफकोर्स इनकी इकलौती century I do remember Pakistan के सामने है, बहुत अच्छे से मुझे याद है। Lovely innings, actually exact hundred ही इन्होंने किया था, I think three से फोर डाउन आए थे। और इन्होंने जो एक फिफ्टी करी थी ना इंडिया के सामने, वो भी मुझे याद है, इंडिया में ही आके करी थी इंडिया के सामने, वो भी बेहतरीन फिफ्टी थी। तो he is a player जो कि अच्छा कर सकते हैं एंड आपके पास ना एक कल के लिए डिफरेंशियल प्लेयर हो जाएगा अगर मैथ्यू वेड खेलते हैं तो, ध्यान रखिएगा इनका। अगर मैं बताऊं यहाँ पे आपको और किस पे ध्यान देना है, आपको ध्यान देना है कैमरन ग्रीन पे। If he makes his debut, of course list record में आप देखेंगे ओनली सत्ताईस की एवरेज, बट बंदा बॉलिंग भी तो करता है ना, सात विकेटें भी निकाल चुका है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे Daniel Sams, of course he has struggled a lot in I P L, I P L में कुछ नहीं किया, बट ये भैया I P L नहीं है। मैक्सवेल ने भी तो I P L में स्ट्रगल किया ना। के एल राहुल क्या सोचते होंगे पंजाब के कैप्टन, यही सोचते होंगे कि भाई वहाँ पर तूने छक्के मारे नहीं, यहाँ पर तू छोड़ नहीं रहा। तो भैया वही डैनियल सैम्स का काम होगा, अगर वो खेलते हैं ना वो अच्छा करेंगे ऑस्ट्रेलिया में। मैं इनको बहुत बार बिग बैश में मैं तब लेता था जब कोई लेता नहीं था, और ऐसा था कि टूर्नामेंट के लास्ट तक हर किसी का कैप्टन वाइस कैप्टन भी रहता था। तो ये चीज़ देख के चलना है, Daniel Sams has that quality. अगर खेलते हैं ना, मेरी कुछ इनसे ना पता नहीं क्या चीज़ है, मैं ले ही लेता हूँ। I P L में भी ये चले नहीं तब भी मैं ले लेता था, because उन्होंने मुझे मैच बहुत जिताए हैं। वही कोशिश मेरी कल भी रहेगी अगर खेलते हैं तो। Sean Abbott high chances of playing, ध्यान रख के चलना। ऑफकोर्स एक मैच में एक ही विकेट है जो ये खेले हैं, इनका काफ़ी पहले खेले थे, बट मैंने लिस्टें भी इंक्लूड किया है जहाँ पे इन्होंने सतानवे विकेटें चटकाई हैं बासठ मैचेस में। Internationally only one match one wicket. अच्छा, मुझे लगता है कि भैया नटराजन और कुलदीप यादव को कल इंडिया खिलाने वाला है, आपको क्या लगता है खिलाना चाहिए कि नहीं? ये चीज़ मेरे बड़ा इंटरेस्ट आता है, आप मुझे बताना ज़रूर कि कल क्या लगता है आपको, आपका ओपिनियन जाना ज़रूरी है मुझे, क्योंकि मुझे सोच जानी है लोग क्या चाहते हैं इंडिया की टीम हो। और मेरे हिसाब से ना शार्दुल ठाकुर भी एक ऑप्शन है, अगर टीम नटराजन को कहती है कि यार नहीं अभी यंग है, शायद मौका नहीं देना, मतलब यंग एज इन की इतना एक्सपीरियंस नहीं है, एज में यंग नहीं कह रहा, एक्सपीरियंस के हिसाब से यंग। लेकिन आपको बता दूं भैया नटराजन एक लेफ्ट आर्म ऑप्शन दे देगा जो कि बहुत अच्छी ऑप्शन है, और मैं चाहता हूं जो इंडिया पास नहीं है वो नटराजन अगर दे रहे हैं उसे बखूबी यूज़ किया जाए।
दोस्तों इंडिया के टॉप स्कोरर अभी तक सरप्राइजिंगली हार्दिक पांड्या रहे हैं, तो very good for Hardik Pandya कि वो रन्स के लिए अगर जाने जा रहे हैं, because he was actually playing as batsman. उन्होंने बोला था कि मैं अपने बल्लेबाजी पे फोकस करना चाहता हूँ और फिर उन्होंने लास्ट मैच में बोला मैं तो मजाक कर रहा था और बॉलिंग कर दी चार ओवर और विकेट भी ले ली। एक्चुअली टीम इंडिया की सिचुएशन ही ऐसी थी। और आपने देखा हार्दिक पांड्या अपने बेस्ट पे नहीं डाल रहे थे, he was varying his pace वो कर रहे थे। नॉर्मली आप कंसेक्यूटिवली इनको वन थर्टी डालते देखते हैं। यहाँ पे अगर देखेंगे शिखर धवन के बाद मयंक अग्रवाल, I think दोनों मैच में मुझे अच्छे लगे हैं, लेकिन कंसिस्टेंसी ज़रूर रही, लेकिन वो छोटे स्कोर्स पे रही, दो चार बाउंड्रीज पे रही। हमें चाहिए कि सत्तर अस्सी रोहित शर्मा जो हमें देते थे कि टिक गए तो बड़ा खेल के जाएंगे। Virat Kohli twenty one and eighty nine obviously हमारे इंडिया के मेन बैट्समैन हैं। साथ में श्रेयस अय्यर दो और अड़तीस रन, के एल राहुल ने फॉर्म दिखाया बारह और छहत्तर। तो पॉजिटिव है इंडिया के लिए कि बल्लेबाजी में at least three hundred plus कर रही है, लेकिन नेगेटिव विदाउट मेरे हिसाब से कि अपने major bowlers Bhuvneshwar Kumar and even की मैं कहूँगा कि यार स्पिनर में भी कमी लग रही है, मे बी रवि अश्विन चाहिए थे, maybe not, I could be wrong, but हाँ मज़ा नहीं आया देख के जो बॉलिंग में इंडिया ने अभी तक किया है। काफ़ी ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि यार मारी जा रहे हैं ऑस्ट्रेलिया वाले ही, कुछ अपना बॉलर काम आए। तो रविंद्र जडेजा पच्चीस और चौबीस, इनसे भी मैं निराश हूँ क्योंकि मेरे one of the favourite players है Ravindra Jadeja. From that match जो न्यूजीलैंड के आगे इंडिया वर्ल्ड कप में हारी थी, he had a special place in my heart. Test matches में भी इन्होंने मुझे बहुत जिताया है, I really like him. तो होपफुली रविंद्र जडेजा को हम कंट्रीब्यूट करते दिखें अपनी गेंदबाजी से, बल्लेबाजी से और फील्डिंग से भी, जो कि ये हमेशा करते हैं। अब यहाँ पे आपको बता दूं कि चेंजेस की उम्मीद है, नटराजन मेरे हिसाब से आएंगे, if not Thakur, but left arm मुझे लगता है एडवांटेज मिल जाएगा इंडिया को अगर टी नटराजन आते हैं, because वो बहुत अच्छे से अपना एंगल यूज़ करते हैं। नवदीप सैनी उनतीस और दस not out, भैया गेंदबाजी के लिए नहीं हो आप नवदीप सैनी, मतलब बल्लेबाजी के लिए नहीं हो आप नवदीप सैनी जी, गेंदबाजी के लिए। और काम उल्टा करवा रहे हैं इनसे विराट कोहली, रन्स कर रहे हैं ये नवदीप सैनी लोअर ऑर्डर में। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे इंडिया के लिए मोहम्मद शमी ने दो मैच में चार विकेटें, बुमराह ने दो मैच में दो विकेटें, Navdeep Saini only one, Yuzi Chahal only one. Actually Hardik Pandya bowled well to take one wickets. मैंने आपको एक ऑडियो भेजा था कि मयंक अग्रवाल बॉलिंग कर सकते हैं, he is bowling his arm over, regularly practice कर रहे थे। रात को भी मैंने देखा था, मैंने वीडियो एकदम सुबह ही बनाया था तो मैं सुबह ही ऑब्वियसली बताता आपको, लेकिन मैंने एक दिन पहले परख लिया था कि बॉलिंग कर सकते हैं। सरप्राइज़ कहाँ मिला मुझे? हार्दिक पे, क्योंकि मुझे हार्दिक पे एक्सपेक्टेड नहीं था बॉलिंग, क्योंकि उन्होंने खुद ही बोला था कि अभी मैं नहीं करने वाला हूँ। लेकिन गुड टू सी कि जब टीम को ज़रूरत थी तो ही स्टेप्ड अप एंड उन्होंने विल किया बॉलिंग करने को। यहाँ पे इंडिया के प्लेयर रोल्स एंड परफॉर्मेंसेज अगर आप ओ डी आई की, ओ डी डी की जहाँ पे ज़रूरत है, वैसे तो सबकी ओ डी आई है because कोई डोमेस्टिक प्लेयर नहीं है, सब इंटरनेशनल्स खेल चुके हैं, तो वही मैंने लिख के दिया आपको। प्लेयर बैटल्स एज यूजुअल मैंने आपको बताया था, मोहम्मद शमी ने एरन फिंच को आउट किया है, लेकर गए, आउट किया लास्ट मैच में फिर से एरन फिंच को। जडेजा ने फिंच को कर रखा है तीन बार। कुलदीप यादव अगर अंदर आते हैं, यार मैं चाहता हूँ कल कुलदीप यादव आए, after a bad I P L he needs to be known. भाई अगर आप cric eleven forecast Piyush Arora के तीन मैच खराब जाएंगे, चौथे मैच में उनको बोल दोगे ना कि भाई तुम अच्छे नहीं हो प्रेडिक्टर, दिल बैठ जाता है। और कुलदीप यादव का ना दिल बैठा हुआ, उन्हें कोलकाता में वैल्यू नहीं मिला। कुलदीप यादव को याद कराया जाए कि भाई तुम क्या हो, तुम चैंपियन बॉलर हो, तो वो चैंपियन बॉलर की तरह ही गेंदबाजी करेंगे। धोनी यही करते थे और उम्मीद करता हूँ विराट कोहली भी इस बार यही करेंगे। उम्मीद करेंगे कुलदीप यादव कल खेलें और बहुत अच्छा करें। बुमराह टू फिंच दो विकेटें, मैच वन में भी आउट किया था। Kuldeep Yadav to Steven Smith दो बार आउट किया है। यूजी चहल ने मार्कस स्टोइनिस को एक बार, वैसे तो ये बहुत कम चांसेस है कि बैटल आपको देखने को मिले, स्टोइनिस इंजर्ड ही हैं। मिचेल स्टार्क टू धवन तीन बार आउट किया है। Josh Hazlewood to Shikhar Dhawan out किया है तीन बार आखिरी मैच में भी। एडम जैम्पा का मैंने आपको मैच वन से बताया और उन्होंने दोनों मैचेस में के एल राहुल को आउट किया, उसके बाद मैच वन में भी, मैच टू में भी सीरीज़ के। जॉश हेजलवुड ने के एल राहुल को टेस्ट मैचेस में आउट किया, ओ डी आई में नहीं किया। एडम जैम्पा ने विराट को पांच बार आउट किया, इस सीरीज़ में विराट ने इन पे विकेट नहीं दी। जॉश हेजलवुड को विराट कोहली ने इस साल तीन बार आउट किया है। एक जो एकदम जनवरी में मैच हुआ था बिफोर लॉकडाउन, बिफोर इंडिया में कोरोना वायरस आया था या ऑस्ट्रेलिया में, उससे पहले। लेकिन जो दो मैच इस सीरीज़ में हुए हैं उसमें भी जॉश हेजलवुड ने किया और मैं ये आपको पहले मैच से बताता आ रहा हूँ। तो आप ये सब बैटल्स पे फोकस किया कीजिए। लोग जो बैटल आपको दिखा रहे हैं, वैसे तो बैटल हमने ही स्टार्ट करी थी cric eleven forecast ने, आपके पीयूष भाई ने दो हज़ार अठारह में, लेकिन जो लोग बताते आ रहे हैं ना बस कॉपी पेस्टेड है, जस्ट वो लिख के दे देते हैं हमको एक दो सोर्सेज से, बहुत सोर्सेज पे मिल जाती हैं, कहीं से भी लिख के दे देते हैं। मेरी छांटी हुई बैटल्स होती हैं जो आपको काम आए, मतलब होता है ना कुछ लिख रहा हूँ तो आप लोगों के लिए वो अच्छी तो हो, नहीं तो, तो मैं पच्चीस तीस लिख के दे दूंगा आपको। मज़ेदार लिखने में मज़ा है जो आपको समझ आए और छांटी हुई जो कहीं मिले भी ना। इसीलिए सब्सक्राइब कर दो भैया चैनल पे, मज़ा आया होगा अभी तक आपको, उम्मीद करता हूँ आगे टीम बनाते बनाते भी आए। टेलीग्राम में नहीं जुड़े तो वेट किस बात का, इतनी बड़ी तक वीडियो अभी तक देख के आए हो तो मज़े से जुड़ो हमारे टेलीग्राम में। एक लाख बयालीस हज़ार लोग हो चुके हैं, आप ही का वेट कर रहे हैं, अभी वो भी सारे एंजॉय कर रहे होंगे। लंका प्रीमियर लीग जैसे मैच चल रहा है, हमारा वाइस कैप्टन गुणरत्न दो विकेट ले चुका है, होपफुली बाकी भी डिफरेंशियल प्लेयर्स अच्छा करें। दोस्तों जब आप विकेट कीपिंग कैटेगरी में आएंगे आपको मिलेंगे के एल राहुल और एलेक्स कैरी। ऑब्वियस चॉइस बनती है के एल राहुल की, लेकिन अगर मैथ्यू वेड खेल गए तो क्या करोगे मेरे भाई, फिर तो मैथ्यू वेड भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं in case specially if he opens, तो ये चीज़ देख के चलेंगे। Sanju Samson I don't think कल मौका मिलेगा, अगर मिलता है तो it will be very exciting, but there are not much chances. बल्लेबाजी की बात करें, Steven Smith is there, obviously the way he has performed in दो मैचेस में क्या किया उन्होंने, बहुत अच्छे शतक लगाए हैं। उम्मीद करते हैं कि कल अगर आप अपनी टीम में ले रहे हैं तो बहुत अच्छा करें, और अगर आप नहीं ले रहे तो ख़राब करें और इंडिया जीत जाए। लेकिन क्या है कि लेना ज़रूरी है। फैंटेसी में मैं दिल से सोचता हूँ, लेकिन कई बार ये नहीं कर सकता मैं कि ऐसा प्लेयर छोड़ दूँ। और स्टीव स्मिथ को पहले मैच में वी सी किया, दूसरे में सी, इस मैच में भी लेके चलेंगे, यानी कैप्टन किया था और अच्छा किया तो तो लेना और मन करता है। विराट कोहली लास्ट मैच में वाइस कैप्टन किया था, ही परफॉर्म रियली वेल। इस मैच में हम क्या करेंगे, विराट को फिर से लेंगे, एरन फिंच को लेंगे। डेविड वार्नर का सत्तर प्रतिशत सिलेक्शन है। मैं भगवान से दुआ करता हूँ, लाइक कर दो नीचे आपका जो डेविड वार्नर है ओपोनेंट ले आए, क्योंकि खेलने नहीं वाले।
शिखर धवन, मार्नस लाबुशाने, दो ऑप्शंस है। मैं लास्ट मैच में शिखर को ड्रॉप करके गया था। ऑफकोर्स शिखर का इस ग्राउंड पे शतक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है इकलौते मैच में। मार्नस लाबुशाने को मैंने लिया, आप शिखर को लेना चाहें लें, मयंक को लेना चाहें लें, श्रेयस अय्यर को लेना चाहें लें। मोइजेस हेनरिक्स आपको कुछ बॉलिंग दे सकता है, डिफरेंशियल प्लेयर का काम करेगा। अगर अर्ली विकेट जाती है ऑस्ट्रेलिया की, इंडिया के आप टॉप बॉलर्स पिक करें और साथ साथ ही में ऑस्ट्रेलिया से मोइजेस हेनरिक्स को पिक करें। राउंडर में मैंने मैक्सवेल को लिया है। हार्दिक, मैं आपको ना साथ साथ बता रहा हूँ ये प्लेयर यूज़ कैसे करने हैं, ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा। अच्छा ये प्लेयर आपका डिफरेंशियल पिक है, ये प्लेयर आप ग्रैंड लीग में ले सकते हैं, ये वो बोल देंगे। और उनमें से आप देखेंगे ना बाईस प्लेयर खेलते हैं, उनमें से छब्बीस प्लेयर तो वो ग्रैंड लीग में लेने को ही बोल देते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ इनको ट्राई कब करना है। मोइजेस हेनरिक्स का बताया साफ साफ, तब ट्राई करना है जब आपको लग रहा है ऑस्ट्रेलिया के टॉप ऑर्डर जल्दी जाएगा, इंडिया के फास्ट बॉलर्स को उठाओ उस केस में, साथ में मोइजेस हेनरिक्स को उठाओ कि ये सिंकिंग सिंकिंग शिप जो होती है कि प्लेयर्स आउट हो रहे हैं भैया, डूब रही है उनकी शिप, यानी कि बल्लेबाजी क्रम, और आके ये बचा लेते हैं। और टाइम आने पे तो हेनरिक्स विकेट्स भी ले ही सकते हैं, एडेड एडवांटेज। ठीक है, मैक्सवेल के बाद मैं हार्दिक पांड्या को ले रहा हूँ। इनकी लास्ट मैच की बॉलिंग मुझे अच्छी लगी। ऑफकोर्स अपने बेस्ट तरीके से नहीं डाल रहे थे, लेकिन समझदारी से डाल रहे थे, सूझबूझ से डाल रहे थे। रविंद्र जडेजा एक ऐसा प्लेयर जो मैं हर बार लेना पसंद करता हूँ। अब मैं कंफ्यूज हूँ भैया, या जडेजा या शिखर, ये हमारे पास चॉइस है। पहले हम चलते हैं यहाँ पे, देखो और कोई ऑप्शन खास है नहीं, हम चलते हैं बॉलिंग पे, जहाँ मैंने अपनी टीम में पिक कर लिए जॉश हेजलवुड को। Obviously a very good seam bowler, हर बार अपनी स्विंग से तंग कर रहे हैं। विराट जैसे प्लेयर को दोनों मैचेस में आउट करके आ रहे हैं, दोनों ही मैचेस में विराट को आउट किया। इसके अलावा भी और प्लेयर्स को तंग कर सकते हैं। मोहम्मद शमी है ऑप्शन में, यहाँ पे मैंने एडम जैम्पा लिया है। पैट कमिंस ऑब्वियसली खेल नहीं रहे, तो आपस ऑप्शंस में आते हैं मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, मिचेल स्टार्क। यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन है भैया क्या करें। मैंने अभी के लिए यहाँ पे क्या किया है, मोहम्मद शमी को लिए, लेकिन मेरे मन में बार बार बात आती है कि मिचेल स्टार्क तीन मैच में सात विकेट है इस ग्राउंड पे। दूसरी बात जो आती है कि यहाँ पे अगर मिचेल स्टार्क बाद में गेंदबाजी कर रहे हैं तो और डेंजरस हो सकते हैं। लेकिन अगर बुमराह को भी आप देखें तो यार ये भी कोई कम नहीं है, थर्टी एट परसेंट सिलेक्शन, दोनों मैच में एक एक विकेट ही लिया है। लेकिन ऑफकोर्स शमी को लेने का इनके ऊपर बस ये रीज़न है कि एक तो वो कंसिस्टेंसी से ज़्यादा लाइन लेंथ डाल पा रहे हैं, जबकि बुमराह ना काफ़ी वेवर्ड हो जा रहे हैं बीच में। लेकिन बुमराह जैसे बॉलर को दो ओवर लगते हैं, दो विकेटें चटका लेते हैं और उधर ही गेम खत्म हो सकती है आपके ओपोनेंट की अगर आप टीम में लेते हो। बेहद कम लोगों ने लिया है। तो यहाँ पास आप पास लास्ट ऑप्शन बुमराह की है, जडेजा की है, शिखर धवन की है। बेसिकली मैं आपको साफ साफ बताऊं तो मैं यहाँ पे कंफ्यूज हूँ कि शिखर धवन लेके चलूँ या रविंद्र जडेजा। आप भी यही सोच रहे होंगे कि काहे की कंफ्यूजन, शिखर धवन लोग ख़त्म करो, लेकिन मैं रविंद्र जडेजा को मोस्टली ले सकता हूँ। तो ये देख के चलना, there is just fifty fifty call, जिसको मैं हमेशा एज दूंगा वो है रविंद्र जडेजा। लेकिन मैं जानता हूँ आप सब यही सोच रहे हैं शिखर धवन लेते हैं। अभी के लिए शिखर धवन है मेरी टीम में, बट आप हैरान मत होना अगर मैं शिखर को जो छोड़कर सुबह जडेजा ले लेता हूँ। लास्ट मैच में मैंने यही किया था, शिखर को छोड़ के दूसरा प्लेयर उठाया था। तो अगर आपको नहीं लेने हैं तो ठीक है, लेने हैं तो अभी आप लोग वही करो जो आपका मन कहता है, मेरी ये एडवाइस है आपको। दोस्तों टेलीग्राम का चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, ज्वाइन करना ना भूलें। चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर करें।
करें और आने वाली तमाम वीडियोस आपको आएँ तो बेल आइकन भी दबा दें। आपका एक लाइक ना बहुत मोटिवेट करता है। साउथ अफ्रीका मैच अभी मैं बस आपको अपडेट देने वाला हूँ, उसके बाद ही ये वीडियो डालूंगा। लेकिन मैं आपको बता दूँ, आप लाइक बहुत कम किए उस वीडियो पे, जबकि मैं रिजल्ट्स आपको बहुत अच्छे दे रहा हूँ, तो उम्मीद करूँगा कि आप ज़रूर करेंगे।